Samajwadi party के कद्दावर नेता और रामपुर से सांसद आजम खां इस समय मुश्किलों के दौर से गुजर रहे हैं। वे आजम खान की पत्नी और राज्यसभा सांसद तंजीन फातिमा के अलावा उनके दोनों बेटों अब्दुल्ला आजम खान और अदीब आजम खान के खिलाफ नोटिस जारी कर दिया गया है। रामपुर जिला प्रशासन ने तीनों के खिलाफ कुल चार नोटिस जारी किए हैं। तीन नोटिस धारा एक सौ साठ और एक नोटिस धारा इक्यानवे के तहत जारी किया गया है। सभी नोटिस को रामपुर पुलिस ने आजम खान के घर पर चस्पा कर दिया है। आजम खान की पत्नी और दोनों बेटों से जौहर यूनिवर्सिटी में किसानों की जमीन पर कब्जा करने के मामले में पूछताछ भी की जाएगी। उन्हें तीन दिन में महिला थाने में उपस्थित होने के लिए कहा गया है। साथ ही आजम खान की पत्नी से जौहर यूनिवर्सिटी के रिकॉर्ड भी मांगे गए हैं। आपको बता दें कि अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक अरुण कुमार सिंह ने बताया कि आजम खान की पत्नी और राज्यसभा सदस्य तंजीम फातिमा और दोनों बेटों अजीब और अब्दुल्ला आजम को धारा एक सौ सात और इक्यानवे के तहत नोटिस जारी किया गया है। इन पर किसानों की जमीन पर जबरन कब्जा करके उसे मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी की चार दीवारी के अंदर मिलाने का आरोप है। उनके घर पर नोटिस भी इसके लिए चस्पा कर दिया गया है। उन्होंने बताया कि जौहर अली ट्रस्ट के सभी सदस्यों को नोटिस जारी किया गया है। पुलिस ने तीनों को जमीन घोटाला मामले में पूछताछ के लिए बुलाया है। पुलिस ने इसके लिए तीनों को तीन दिन का समय भी दिया है। इससे पहले शुक्रवार को आजम खान की पत्नी तंजीम फातिमा के खिलाफ बिजली चोरी का मुकदमा दर्ज किया गया था। रामपुर की थाना कोतवाली पुलिस ने विद्युत अधिनियम साल दो हज़ार तीन की धारा एक सौ पैंतीस के अंतर्गत यह मुकदमा दर्ज किया था। दरअसल हमसफर रिजोर्ट पर बीते बुधवार को बिजली विभाग ने छापेमारी की थी। छापेमारी के दौरान रिजोर्ट में बिजली चोरी पकड़ी गई थी, जिसके बाद रिजोर्ट का बिजली कनेक्शन काट दिया गया था। हमसफर रिजोर्ट की मालिक के नाम के रूप में आजम खान की पत्नी तंजीम फातिमा रजिस्टर्ड हैं। बता दें कि रामपुर से सपा सांसद आजम खान के खिलाफ सरकारी और किसानों की जमीन पर कब्जा करने के साथ साथ ही बिजली चोरी, अतिक्रमण, बहस चोरी और अभद्र भाषा का इस्तेमाल करने के इक्यासी से ज्यादा मामले दर्ज हैं। सपा के सांसद पर पहले ही बहस और किताब चोरी के अलावा बिजली चोरी और डकैती से लेकर उन पर भूमाफिया तक का टैग लग चुका है। उनके खिलाफ गिरफ्तारी का वारंट भी जारी हो गया है। रामपुर की कोर्ट में पांच मामलों में आजम खान की अग्रिम जमानत याचिका को खारिज कर दिया गया है। ऐसे में उनके ऊपर गिरफ्तारी की अब तलवार लटकी हुई है। S P N nine news के लिए मैं ब्रह्मांश यादव। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए S P N nine news.